इसलाम अलेकुम आज जो स्पॉट फिक्सिंग सागा था पीएसल तू का उसका जो फाइनल ट्राइल था उसका आज फैसला अनाउंस हो गया और बात यह है कि बहुत से केसे ऐसे होते हैं जो जीत के भी आपको खुशी नहीं होती अफसोस जरूर होता है क्योंकि अफसोस की बात यह है कि एक और प्लेयर ने अपना करेयर फिक्सिंग की भेंट चड़ाया एक और प्लेयर ने अपने जो हरकात थी जिनको रिपोर्ट करना जूरूरी था जो फिक्सिंग के जुमरे में आती उसका रिपोर्ट नहीं किया और अपने आज के फैसले के मताबिक ट्रिबनल इस नतीजे पर पहुंचा है कि जो पी-सी-बी के चार्जिस थे नासी जमशेद साब के अगेंस वह प्रूव हुए और उनको दस साल के लिए बैन किया गया है मुल्टिपल चार्जिस पर इसके इलावा कुछ में दस साल बै किसी किसम का कंसर्न रखने के इजादत नहीं होगी और इनको क्रिकेट से दूर रखा जाए और इनका नाम उस लिस्ट में भी शामिल किया जाए जो प्लेयर्स को लेक्चर दिये जाते हैं एक पर परसन्स तू बी अवाइड़िट है तो यह आज का फैसला था जो पी-सी- किया और सब को रिक्रूट करने के बाद यह फिक्सिंग हुई और यह सारा कुछ हुआ तो यह आज का इनको दूसरे को उपसाने का इजाम साबित नहीं हुआ था ने यह पहले में क्लारिफाय कर दो कि वह पहले वाला सिर्फ यह था कि यह फेलियर तो कोपरेट यह पी-सी- किया यह साबित हो गया है सागर सारा देखें जो आप क्लेम कर रहे हैं किसका मतलब यूसुफ को बुकी साबित करना पी-सी-ब का काम नहीं है यह मैं पहले दिन से कह रहा हूं कि कोड के मताबिक पी-सी-ब का बुकी के साथ कोई कंसर्ण नहीं होता पी-सी-ब सिर्फ अपन है बुकी इसको पकड़ना जो क्राइम एजिंसी होती है उनका काम होता है पी-सी-बी का काम है इसलिए जो क्राइम एजिंसी के लोग भी पेश हुए उन्होंने बड़ा क्लेर ली का है कि चुके मामला पेंडिंग है इसलिए हम उसके खिलाफ जो मिटीरियल है और डिसकस नहीं कर सकते बरतानी खानून के मताबिक वहां क्रिमिल प्रॉसीडिंग अभी जारी है और क्रिमिल प्रॉसीडिंग में ये सब गरिफ्तार होके बेल पे मौझूद है तो लहाजा बेल पे होने की वज़ा से अभी उस प्रॉसीडिंग चलने के वज़ा से डिसकस्ट नहीं किया जा से अपील का राइट तो देखे हैं पाकिसान के कमानीन में जो राइट हर शेहरी के होते हैं वो इनके भी होंगे और उसके मताबिद जो भी अपना फैसला करेंगे जिस अदालत में भी जाएंगे वो इंकार रही तो अब तो केस का फैसला आ चुका है तो लासी रशेद का मौकिफ यह सामने है था कि वो किरिकट बैट के फिरोग्त का कारोबार करते हैं तो करेंगे भी बैट का जो कर सकते हैं अट बैट का कारोबार पन कर सकते हैं तो एक तरह की सजाय और ऐक पर जरता कि जो बांगे नीन गहतले हैं अगर्य मार था किया एक polsk किए ऐसंने एक यह इनको डरा परूर मुंप आप अगर आप अपरोच करते हैं और खुद आपके बताते हैं आपको पकड़ा नहीं जाता है और यहां पर एक ऐसे साहब थे कि जो लोगों को रिकूरूट कर रहे थे जो पूरा सारा के सारे स्ताने माने का एक लाजम हिस्सा थे लिए काट्स क्रेडल अराउंड विछ इवरिफिंग वस बिल्ट अपॉन तो लहाद यह बार डिफरेंट है दोनों चीजों को एक पराए में देखना तो मुनासिब नहीं है आप बिलकुल यह कह सकते हैं कि ही वस प्रिफिटल प्लेयर अस फार इस क्रिकेड इस प्रिफिटल गेही थे इसलिए इनको दस साल के सजाते हैं तो आपको बड़े अफोस हुगा है यह तो आपने उस डॉक्टर बाला साथ जया तो अपने पुद्धी मरीज को इंजेक्शन लगा है जहर वाला और बाद में कहा देखें डॉक्टर के हाथ का मारवा बच जाता है वकील के हाथ का मारवा नहीं बचता है थैंक यू वेर मच्छ